नमस्कार दोस्तों, बड़ी खबरें लेकर आए हैं। सबसे पहले और मुख्य समाचार आप तक पहुंचाएँगे। हरियाणा चुनाव को लेकर जो नतीजे आए हैं दोस्तों, उस पर तमाम प्रतिक्रियाएँ जारी हैं। सोशल मीडिया पर कांग्रेस हमलावर, चुनाव आयोग पर इसी प्रकार की सभी बड़ी खबरें जानेंगे जो अभी तक के मुख्य समाचार आ रहे हैं। उन खबरों को भी जानेंगे जो सोशल मीडिया पर जबरदस्त तरीके से ट्रेंड कर रही हैं। दोस्तों, आप लोग बने रहिए साथ में और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। आप भी मानते हैं ईवीएम में गड़बड़ी संभव है तो एक लाइक वीडियो को जरूर करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा अभी सपोर्ट बैलेट। जी हाँ दोस्तों, हरियाणा पोस्टल बैलेट के नतीजे जो थे वह कुछ इस प्रकार थे। नब्बे सीटों के नतीजे आपको बताते चाहे जो पोस्टल बैलेट के अनुसार हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस चौहत्तर, बीजेपी सोलह, लेकिन ईवीएम खुलते ही गेम यहाँ पे पलट गया। हरियाणा में जो हुआ है दोस्तों, बड़ा खेल। कांग्रेस को चौहत्तर सीटें बैलेट पेपर की गिनती में मिली, बीजेपी को मात्र सोलह। ये पोस्टल बैलेट के नतीजे हैं और सोशल मीडिया यूजर्स तो ये तक कहते नजर आ रहे हैं कि ये हरियाणा का वास्तविक आंकड़ा है। नतीजों पर डकैती डालने की बात यहाँ पे कह रहे हैं सोशल मीडिया यूजर्स। एक तरीके से कह रहे हैं कि जनादेश लूटा गया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताते चले, कांग्रेस का एक प्रतिनिधि मंडल आज चुनाव आयोग भी पहुंचा और अपनी शिकायत दर्ज कराई। अभी अभी ताजा अपडेट आई है, चुनाव आयोग भी निशाने पर रहा कांग्रेस पार्टी के। आप सभी को बताते चलें, कांग्रेस ने एक प्रतिनिधि मंडल का गठन किया है जो यहाँ पे तमाम समस्याओं को लेकर चुनाव आयोग पहुंचा। लेकिन दोस्तों, आप जानते हैं कि क्या कुछ कार्रवाई चुनाव आयोग करेगा, कुछ भी नहीं, सिर्फ यहाँ पे ज्ञापन लेकर बैठ जाएगा शांति से चुनाव आयोग। दोस्तों, मुख्य बात आपको बताते चलें, यहाँ पे कांग्रेस को गठबंधन आम आदमी पार्टी से ना करना महंगा पड़ा। आम आदमी पार्टी के कारण कांग्रेस को लगभग दस सीटों का नुकसान हुआ। आप प्रत्याशी को हार के अंतर से ज्यादा वोट मिले। यह सबूत है कि अरविंद केजरीवाल ने वोट काटने का काम किया है। जी हां दोस्तों, सोशल मीडिया पर अरविंद केजरीवाल पूर्व मुख्यमंत्री दिल्ली निशाने पर आ गए यूजर्स के। कांग्रेस की हार का मुख्य कारण लोग अरविंद केजरीवाल को बता रहे हैं। दूसरी तरफ बीजेपी की बी टीम बीएसपी को भी बता रहे हैं। लेकिन अरविंद केजरीवाल मुख्य रूप से क्यों? जी हाँ, क्योंकि इंडिया गठबंधन का हिस्सा है आम आदमी पार्टी, लेकिन फिर भी गठबंधन करके ना चुनाव लड़ना बीजेपी को फायदा पहुंचा गया अरविंद केजरीवाल की वजह से। आपको बताते चले, सोशल मीडिया पर लोग कहते नजर आ रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये हरियाणा चुनाव परिणाम को लेकर दोस्तों ताजा अपडेट निकल के आई है। कुछ सोशल मीडिया यूजर्स की प्रतिक्रियाएं ये जानी है। वहीं अगली बड़ी खबर में आपको बताते चलें, हरियाणा में अब दोस्तों वोटों की गिनती आपको बताते चलें किस पार्टी को कितने कुल वोट मिले हैं। सीटें आप सभी जानते हैं, भाजपा को पचपन लाख तो कांग्रेस को मिले चौवन लाख वोट। वोट शेयर लगभग बराबर है। हरियाणा के चुनावी रण में कांग्रेस को भाजपा से सिर्फ एक लाख अठारह हजार एक सौ अट्ठानवे वोट कम मिले हैं, जिसकी बदौलत कांग्रेस भाजपा से ग्यारह सीट कम जीत पाई।
दोस्तों बताते चले, यहाँ पर निर्दलियों ने बड़ा खेल किया। इसके साथ ही आम आदमी पार्टी ने दो लाख अड़तालीस हजार चार सौ पचपन वोट हासिल किए, कोई सीट नहीं जीती। जी हाँ दोस्तों, अगर आम आदमी पार्टी साथ में लड़ती कांग्रेस के चुनाव तो यहाँ पे कांग्रेस का ये मार्जिन होता, एक लाख से ज्यादा वोट कांग्रेस पार्टी इंडिया गठबंधन को मिले होते। नोटा को तिरपन हजार तीन सौ लोगों ने यहाँ पे दोस्तों ईवीएम में दबाया, नोटा को वोट किया और दोस्तों ये ताजा अपडेट निकल के आई। तो दूसरी तरफ हरियाणा में हार के बाद कांग्रेस के भीतर सिर फुटबॉल जारी है। जी हां, कद्दावर नेता कुमारी सैलजा ने हार के लिए जवाबदेही तय करने की बात कही है। सैलजा का निशाना पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तरफ है। जी हां दोस्तों, आपको बताते चलें, कांग्रेस का एक धड़ा हार के लिए सैलजा को जिम्मेदार ठहरा रहा। सैलजा और हुड्डा के अलावा कांग्रेस के भीतर चार ऐसे दिग्गज हैं जिनके ऊपर हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनाने की जिम्मेदारी थी, लेकिन जिस तरह से पार्टी की हार हुई उससे कहा जा रहा है कि इन नेताओं की भूमिका पर सवाल उठ रहा है। जी हाँ, इसमें अजय माकन है, अशोक गहलोत, राजस्थान के पूर्व सीएम सुनील कनुगोलू और इसके साथ ही दोस्तों आपको बताते चले दीपक बावरिया नाम के व्यक्ति भी शामिल हैं, कांग्रेस नेता हैं। कांग्रेस के भीतर बावरिया को राहुल के किचन कैबिनेट का सदस्य माना जाता है। राहुल के करीबी हैं, अशोक गहलोत भी करीबी हैं और अगस्त 2022 में औपचारिक रूप से कांग्रेस में शामिल होने वाले सुनील कनुगोलू हरियाणा में कांग्रेस की रणनीति देख रहे थे। कहा जाता है कि हरियाणा मांगे हिसाब पदयात्रा का रोड मैप भी इन्हीं ने ही तैयार किया था। इन्हीं के सर्वे के आधार बनाकर हुड्डा कैंप ने कई बड़े फैसले हाईकमान से करवाए थे। हरियाणा की हार से कांग्रेस हाईकमान सकते में है। कांग्रेस की तरफ से इसकी विस्तृत रिपोर्ट तैयार करवाई जा रही। रिपोर्ट खुद मल्लिकार्जुन खड़गे देखेंगे। कहा जा रहा है कि इसके बाद पार्टी कोई एक्शन ले सकती है। हार के बाद खड़गे ने कहा कि हरियाणा का परिणाम अप्रत्याशित है। पार्टी इस जनादेश का आकलन कर रही है। हमारे कार्यकर्ताओं से बात कर पूरी जानकारी हासिल करने और तथ्यों को जांच लेने के बाद पार्टी की तरफ से विस्तृत प्रतिक्रिया आएगी दोस्तों, और कई नेताओं पे गाज गिरना भी संभव है हरियाणा कांग्रेस के। इसी के साथ दोस्तों अगली अपडेट जम्मू कश्मीर से आ रही है, जहां पे प्रचंड जीत हुई है इंडिया गठबंधन की। चार निर्दलीय विधायक भी यहां पे नेशनल कॉन्फ्रेंस जम्मू कश्मीर में ज्वाइन करने जा रहे हैं और यहां पे आंकड़ा छियालीस हो जाएगा। और दोस्तों आपको बताते चलें, पांच मनोनीत विधायक कोई बदलाव नहीं ला पाएंगे। पांच मनोनीत विधायक यहाँ पे राज्यपाल द्वारा दोस्तों चुने जाने हैं। माना जा रहा बीजेपी के ही ये लोग होंगे। वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने कहा कि स्वतंत्र उम्मीदवार हमें ले जा रहे हैं, वे हमारे साथ आएंगे। आपको बताते चलें, इंडिया गठबंधन की ताकत और भी बढ़ गई है। उमर अब्दुल्ला का बयान महत्वपूर्ण है दोस्तों। इंडिया गठबंधन ने पहले ही बहुमत का आंकड़ा पा लिया था, लेकिन इससे अब स्थिरता और भी ज्यादा आएगी। बीजेपी को जम्मू कश्मीर में मुंह की खानी पड़ी है। इंडिया गठबंधन ने चारों खाने चित किया है बीजेपी को। अगर इसी प्रकार का गठबंधन हरियाणा में होता तो दोस्तों आज तस्वीर कुछ अलग होती, बीजेपी सत्ता से बाहर होती।
वहीं दोस्तों आपको बताते चलें, जापान ईवीएम का सबसे बड़ा निर्यातक देश है। हंसराज मीना ने ट्वीट किया है, सोशल मीडिया यूजर हैं। जी हाँ दोस्तों, काफी सक्रिय रहते हैं और ईवीएम को लेकर सवाल भी उठाए। इन्होंने कहा कि जापान सबसे बड़ा निर्यातक देश है ईवीएम का, लेकिन जापान में चुनाव ईवीएम से नहीं बल्कि बैलेट पेपर से होते हैं। क्यों? क्योंकि ईवीएम में धोखाधड़ी संभव है। बैलेट पेपर से चुनाव ही एकमात्र रास्ता है। ये मशीन पूरे लोकतंत्र के लिए खतरा बन गई है। हंसराज मीना का ट्वीट एक के बाद एक बढ़ चढ़ के आ रहा है। हंसराज मीना ने कहा कि फिर हमारा चुनाव आयोग और सत्ताधारी दल क्यों ईवीएम से ही चुनाव कराने पर अड़े हैं। हैशटैग बैन ईवीएम ट्रेंड कर रहा है। दोस्तों जापान भी ईवीएम नहीं बैलेट पेपर से चुनाव कराता है, जबकि सबसे ज्यादा निर्यातक देशों की श्रेणी में आता है जो ईवीएम निर्यात करते हैं, बनाते हैं दोस्तों, दूसरे देशों को सप्लाई करते हैं, लेकिन खुद से चुनाव कराने होते हैं तब बारी आती है बैलेट पेपर की। इससे स्पष्ट है कि जापान भी ईवीएम पर भरोसा नहीं करता। इस प्रकार का ट्वीट हंसराज मीना ने किया है। तो वहीं दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर मांग उठने लगी कि ईवीएम को बंद किया जाए। पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने चुनाव नतीजों पर सवाल उठाया। सबसे पहले उन्होंने हरियाणा में कांग्रेस के नेता भूपेंद्र हुड्डा को एरोगेंट कहा दोस्तों, और कहा कि इनके अहंकार की वजह से चुनाव हारे। उन्होंने कहा कि ईवीएम से चुनाव नहीं होने चाहिए। सत्यपाल मलिक बोले, ईवीएम से निष्पक्ष चुनाव नहीं हो सकते। जिस देश ने ईवीएम बनाया वहां भी ईवीएम से चुनाव नहीं होते। ये यहाँ पे पूर्व भाजपा नेता सत्यपाल मलिक ने ईवीएम को लेकर सवाल उठाए हैं। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों भाजपा में मुख्यमंत्री पद को लेकर खींचतान जारी है। केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत ने आज यहाँ पे एक बड़ी बात कही। उन्होंने एक टीवी चैनल से बातचीत करते हुए कहा कि दक्षिण हरियाणा ने तीन बार भाजपा की सरकार बनवाई है, तो पार्टी को उन्हें भी तवज्जो देनी चाहिए, दक्षिण मुख्यमंत्री पद आना चाहिए। ये बात कही है राव इंद्रजीत ने, केंद्रीय मंत्री हैं दोस्तों। इसी के साथ यूपी से अपडेट है। उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है। इस चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी ने छह सीटों पर अपने उम्मीदवार घोषित किए। करहल से तेज प्रताप यादव, सीसा माउस नसीम सोलंकी, फूलपुर से मुस्तफा सिद्दीकी, मिल्कीपुर से अवधेश प्रसाद के बेटे अजीत प्रसाद, कटहरी से शोभावती वर्मा, मंझवा से ज्योति विंद। इस लिस्ट में पीडीए फार्मूला का अच्छा खासा ध्यान भी रखा गया है। दो मुस्लिम, दो ओबीसी, एक अति पिछड़ा, एक दलित को टिकट दी है समाजवादी पार्टी ने। इसी के साथ यूपी से अपडेट आ रही है। पुलिस के सामने बीजेपी विधायक की हुई पिटाई, बार अध्यक्ष अवधेश सिंह ने मारे थप्पड़। यूपी के लखीमपुर में पुलिस के सामने ही बीजेपी विधायक की
वर्मा की कुटाई हो गई, जम के पिटाई हुई। जी हाँ दोस्तों, बार
फिर समर्थकों ने लात घूंसे मारे। बीजेपी एमएलए का वीडियो
यहाँ पे खामियाजा भुगतना पड़ेगा बोले। थप्पड़ कांड के बाद बीजेपी विधायक ने धमकी भरे लहजे में वार अध्यक्ष को धमकाया। जी हाँ दोस्तों, ये ताजा अपडेट निकल के
विधायक की यूपी के लखीमपुर में कुटाई हुई है। ये थी दोस्तों सभी बड़ी खबरें और मुख्य समाचार। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में भी। वीडियो देखने के लिए जय हिंद।